हेलो दोस्तों मिशन कोवर्मेट जोब के ऑफिशल यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है डेली शाम को आठ बजे जो आपको जीके की वीडियो मिलती है उसमें मंडे से लेके सैटरडे तक हम जितने पार्ट कम्प्लीट करते हैं संडे को शाम को 6 बजे उसका तो सविधान शांशोदन का इलेक अगर बाग पूछे तो वाग नंबर 20 में है और अनुछेद पुछे तो अनुछेद 368 है 153 में रजयपाल का उलेख है और सो में लोकसभा का जो अधेक होता है उसका जो वोट होता है वो निनायक वोट होगा यह किसमें लिखा गया है अनुछेद सो में explanation मैंने डेली वाली वीडियों में आपको दे रखी हैं इंदर इंदर किला नशनल पारक भारत के किस राज्य मी तो इसका अंसर हो जाएगा यह हिमाचल पर्देश में और हिमाचल परदेश की कैपितल है शिम्ला गोवा की कैपितल पंजी है मद्य परदेश की भोपाल है और उत्तर परदेश की लखनव। चैनरा बैंक का ae가 जो किए बैंगलूरू में और government एंगलूरू जो है वो करनाटा की capital है कानदा तो नेक्स्न थानह रमस के शाषनकाल में भारत पर आकरमन किया था तो सिकन्देशन शार्क्राइक भारत बैंगलूरूरू पर भारत मंख? सबस्सक्राइब सएक्भाइब और पैरिस जो है वह फ्रांस के कैपिटल है नेक्स्ट करशन है, हमारा वायूमंदल की उपरी-परत की अध्यान जो हमारा एट्मोंसफेर होता है कि जो अध्यान सबसे उपरी-परत होती है Чुबивать मंदल उस-कर Ind fen जिसको बाहरayan कश्मीर में गाले की कापिटल शिलोंग है तिरपूरा की अगरतला है मिजौरम की आईजोल है आसम की दिसपूर जमू कश्मीर अब हमारा यूटी बन चुक है इंडोनेशिया की राजधानी जकारता है और मुद्रा जो है वो रुफई है ठीक है इरान की तहरान है और करंसी कि दिनार और डाइब्ट इसले का बाता है तो वर्ड डाइप्टीस डे हर साल बनाए जाता है चोदा नवंबर को 14 अनवंबर को ज्वाला नहरू का बेर्डे भी आता है ये वह आपको याद रखना नेक्स्ट नेट बोल में कितने प्लेयर होते हैं तो नेट बोलमें साथ होते हैं ओके तो आपको फटा-फट सारी रिविजन करनी है कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट कर देना नेक्स्ट कोशन है हमारा हाँ जी नेक्स्ट कोशन है OSI मोडल में कुल कितनी लेयर होती है तो OSI मोडल में लेयर होती है 7 कोई भी जो मैसेज होता है वो 7 लेयर से होके ट्रांस्वर होता है ओपन सिस्टम इंटर कनेक्शन मोडल इसकी फुल फोम हो जाएगी नेक्स्ट कोशन है कार्बिलन कप किस खेल में दिया जाता है तो कार्बिलन कप दिया जाता है लोगसबा की सिटे 525 से बढ़ा कर 545 की गई थी ठीक है पहला सविधान चन्चोदन 1951 में हुआ था ये भी आपको याद रखने च्छतिसवा सविधान चन्चोदन 1975 में हुआ था सिक्किम को 22 राजे का दर्जा दिया गया था और 52 सविधान चन्चोदन में हुआ था कॉंग्रिक की स्थापना कब जी ने शूटा महाद्विप कोन से महाद्विप कोट्र कितनी साथ है सबसे चोटा ऊस्ट्रेलिया है और सबसे बड़ा महाद्विप एशिया भर्थ नाट्यम किस रजय का शास्त्रेयं रिते हैं तो भर्थ नाट्यम का है तमिलाडू कैंगाए तो कथकली याद किया गया था तो बी एन राव को न्युक्त किया गया था सविधान सभा का कानूनी सलहाकार सविधान सभा के सामने 13 दिसंबर नीसोच्यालीश को उदेशा प्रस्ताव किसने रखा था ज्वालन नहिरु ने और सविधान सभा के ऐस था यह जएक्स कोन थे तो डॉक्टर सचीदा नन सिना था राजिंदर परसाद लून करंसर भारत के किस राज्य में तो राजस्थान में एरिया के इसाब से भारत का सब सबसे नहीं तो सबसे परहत हुआ है नेगस्ट कोषन है हमारा है नंवी गाउ नैशनल पराग भारत की तो राज्य में तुम नवेगाव कहां पर है महारास्टर में और महारास्टर की कैपिटल है मुंबई आई पी सी इंटरनेशनल पैनल ऑफ क्लाइमेट चेंज का हैड़कोर्टर जनेवा के अंदर है मैंने जब डेली वीडियो अप्लोड करती हूं तो उसके अंदर आपको जनेवा वाले सारे करवा दिये नेक्स्त है गोविन सागर जील भारत के किस राज्यमिय है जब मैंने आठ वजी वीडियो अप्लोड करी थी तो नीचे कमेंट आये था कि गोविन सागर जील जो हो हिमाचल परदेश की अंदर है अब गोविन सागर जील मैंने आपको बताय था पंजाब में पंजाब भी सही माना गए है तो ऑप्शन में अगर हिमाचल परदेश ना है तो आपको पंजाब के साथ जाने है वरना गोविन सागर जील कहां पर है हिमाचल परदेश की अंदर है ओके तो यह आप ठीक कर लेना उस टाइम में ये बताना भूल गई थी नेक्स्त हैं हमार सविधान शंशोदन 1985 में हुआ था संसद्य शाशन वेवस्ता कहां से ली गई है ब्रिटेन से ली गई है ये भी आपको याद रखना है मोली के दिकार कहां से लिए गई है अमेरिका से मोली कर्तवे कहां से लिए गई है रूस से लिए गई है बहरीन की राजधानी क्या है बहरीन की राजधानी के हैं मंगलिया की राजधानी माले माले हैं और करनसी है कारगिल दीवस नहीं को आत लुक्र जलाई को वात आए नेस्जनल डॉक्टर नहीं को कोंग्रेस 옆स्पस भीम्ट दूसरा ज्वेशन चीछेशेशा याद्रसी तो माई एक्सपेरिमेंट विर्टुथ के लेखक का नाम क्या है तो वह है महात्मा गांदी महात्मा गांदी की समादी का नाम राजगाट है अर्जशास्तर में नोबल पुरुसकर कि शुरू किये गए नोबल पुरुसकर कि शुरुआत 1901 में हुई थी अलफ्रेड नोबल की या हैं कौनकर यूद अब्यास बारत और किस देश के बीच होता है भारत और यूके के बीच होता है हैंड इन हैंड होता है भारत और चाइना के बीच और अगर सिधा पुछे यूद अब्यास बारत और किस देश के बीच होता है तो वह अमेरिका के साथ होता है ठीक है नेक्स कितने प्लेयर होते हैं तो जिमनास्टिक में आठ प्लेयर होते हैं सभिधान श्रंश्वदन 1989 में उआ था साटर्हभानी昨व में तो स roubangen नोसमें तो पनाहिक से तार्तली ध्रमत्र चुर्बूत दीशवीवर्ट हेलेते को एवलरा है घ्रवनай जोंपांजिक全र फस्त प्रेवल्ट कर् comum क्योंकि यह टेस्ट है आपको सिर्फ रिवीजन करानी है ताकि एक हफते में जो हमने किया है आपको एक्स्ट्रा ना पढ़ना पड़े हमारी वीडियो सुनकर ही आपकी रिवीजन हो जाए ओके नेक्स्ट कोशन है हमारा सुन्दर बन नैशनल पारक भारत के किस राजे में तो सुन्दर बन कहां पर एं पस्ट्र मंगाल की करते गहां पर पढ़ेग तो वह उतरपरदेश की कैपिटल लखनाओ के अंदर है चोधरी चरण सिंग की समाधी का नम किसान घाट है अमजद अलिखा कौन सा वादे यंतर प्ले करते थे तो इसका अंसरो जाएगा सरोध प्ले करते थे वो कॉंग्रेस के दूसरे अज्यक्ष कोन थे पहले मैंने आपको कॉंग्रेस की स्थापना बताई फिर कब हुए काहा पर हुए आप चारो की आद्यक्ष याद रखने याँ पहले में दादा भाही न रोजी तीसरे में बदरूदिन तैयव जी ठीक है आपको तिन्नों ऑधिवे का मेदन कहां पर है औस्ट्रेलिया में है औस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबर आए पी एन बी का हेड़कॉर्टर कहां पर है तो दिल्ली के अंदर है ठीक है चेहतरवा और चोहतरवा सविधान 65219ward92 में भृता अbn की क्या है राज़वा धापिटल बैंक और कानसी किना में भाथ है लेब्नान की बेरुत हो जाएगी और करंसी हो जाएगी पॉर्ट नेक्स्ट कोशन है हमारे पास अंजी नागरोल नेशनल पार्क भारत के किस रज्जे में तो नागरोल कहां पर है करनाटा के अंदर है करनाटा की कैपिटल बंगलूरु है कॉंग्रेस के फोर्ट अधिवेशन की अध्यक्ष को थे तो जोर जी उले थे यह पहले अंग्रेज यह आपको याद रखने राम गंगाबांद किस राज्य में तो राम गंगाबांद राम गंगा नदी पर है और उत्रखंड में आई एए इंटरनेशनल एटोमिक एनरजी एजनसी का हेड़कौर्टर कहां पर है तो इसका हेड़कौर्टर वियना के अंदर है और वियना सबने नीचे कमेंट करना है इसका अंसर क्या होगा वर्ड फोरेस्ट डे का बात है तो वर्ड फोरेस्ट डे 21 मार्स को आता है विशव जल दीवस 22 मार्स को आता है विशव खुशी दीवस 20 मार्स को आता है विशव बोक्ता दीवस वर्ड कंजूमर राइट डे 15 मार्स को आ तो यह हमारी आज की वीडियो थी काफी सारे कोशन मैंने आपको रिवाइस करा दिये जी के जितनी ज्यादा टाइम तक आपको याद रहेगी वीडियो कैसी लगी कमेंट जुरूर करना पसंद आए तो लाइक और शेर जुरूर करना थेंक्यू